इस्राइल पर इरान और हिजबुला की तरफ से अभी तक के सबसे बड़े हमले का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है दरसल अमेरिकी अखबार दन्यू यॉयॉक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि इरान इस्राइल पर 15 अगस्ट 2024 तक जवाबी हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच इस्राइल के उत्री बॉर्डर पर हिजबुला ने कोहराम मचा रखा है और अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल के ऊपर इरान और हिजबुला की तरफ से डबल अटेक होने जा रहा है दरसल इस्राइली सेना को इस बात की पुखता जानकारी मिल चुकी है कि हिजबुल्ला की राडवान फोर्स उत्री इसराइल पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है IDF का कहना है कि राडवान फोर्स के पास उत्तर में खुस कर सेटिलमेंट्स में अपना जंडा लहराने और उस इलाके को आग के हवाले करने की ताकत है और ऐसे में हिजबुल्ला को किसी भी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए लेकिन इसराइल पर कोई बड़ा हमला करने से पहले हिजबुल्ला हर सेकंड में उत्री इसराइल को अपने हमलों से दहला रहा है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने हर एक मिनट में उत्री इसराइल पर छे बड़े हमले किये हैं जिस से इसराइल दहला हुआ है हिजबुल्ला का कहना है कि ग्यातौन में बने नए 146 वी डिवीजन के हेड़क्वाटर को ग्रेड रॉकेट के इस साल वो से उड़ा दिया गया हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने 12 अगस्ट 2024 की सुभा इस हमले के बाद मेतुला सेटलमेंट में कई राउंड रॉकेट और गोला बारूद दागा है और इस हमले के कुछ घंटों बाद सुमाका मिलिटरी साइट पर गोला बारूद से हमला किया गया और शाम होते होते करीब 7 बज कर 15 मिनट पर हिजबुल्ला ने हनीता मिलिटरी साइट के करीब इसराइली सैनिकों के उपर बड़ा हमला कर दिया हिजबुल्ला के मुताबिक इस दौरान अल-ालम मिलिटरी साइट पर भी हमला किया गया है और अलमालीकिया साइट पर तो सीधे रॉकेट हमला किया गया जिस से IDF को भारी नुकसान हुआ है मैं हिजबुला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना के चीफ अफ स्टाफ लेफटिन एन जनरल हैर्जी हलेवी ने IDF की एक बड़ी बैठक की है जिसमें उन्होंने कई मोर्चों से युद की योजना को मनजूरी दे दी है हलेवी का कहना है कि हम उचस्तर पर युद के लिए तयार है बड़ी बात ये है कि इस मीटिंग में IDF के डिप्टी चीफ, इंटेलिजन्स हेड, ओपरेशन के डिरेक्टर्स, उत्री कमांड के मुखिया और एरफोर्स के हेड ने हिस्सा लिया था आपको बता दे कि इस मीटिंग के पीछे एक बड़ा कारण है वो ये कि 12 अगस्ट 2024 को अमेरिकी फॉक्स न्यूज ने अपनी एक खबर में कहा कि इस्राइल पर अगले 24 घंटों में इरान और हिजबुला की तरफ से हमला हो सकता है जिसके मद्दे नजर IDF ने ये मीटिंग बुलाई थी इसको लेकर इस्राइल के रक्षा मंत्री यौग गेलन्ट का कहना है कि हम सतर्क्ता और तैयारी के दौर में हैं तहरान और बेरूट से खत्रा हकीकत में कभी भी बदल सकता है और सभी को इसके बारे में तैयार रहने के लिए बताना जरूरी है और सतर्प्ता का मतलब ये नहीं कि हम खौफ और दहशत में हैं वहीं इस सब के बीच इरान के उपर इंटरनाशनल प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने सैयुक्त रूप से एक बयान जारी करके इरान को चेताबनी दी है कि वो इसराइल पर हमला ना करे जिससे पूरा इलाका एक बड़े युद्ध की चपेट में आ सकता है तीनों देशों ने अपने बयान में कहा कि हम गंभीरता से इस शेत्र में बड़े हुए तनाव को लेकर चिंतित है और तनाव कम करने और इलाके में इस थिरता को लेकर अपनी प्रतिबद्धता पर एक जुट है इस परिपेक्ष में और विशेश कर हम इरान और उसके सहयोगियों से कहते हैं कि वो हमला करने से बचें जिस से इलाके में और ज्यादा तनाव ना भड़के और गाजा में युद्विराम के मौके और इसराइली बंदगों की रिहाई की बाच्चीत लडखाडा ना जाए आपको बता दे कि बिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने कहा कि अगर इरान ने इसराइल पर हमला किया तो वो अपने क्रत्यों और शांती और स्थिर्ता को खत्म करने की जिम्मेदारी लेगा हाला कि इतना सब होने के बावजूद इरान के विदेश मंत्री अली बागेदी कानी ने चीन के विदेश मंत्री वैंग यी से साफ कह दिया है कि इरान के पास उप्युक्त जवाब देने और रोकने का अधिकार है आपको बता दे कि इरान से बढ़ते खत्रों को देखते हुए इसराइल काफी चोकन ना हो चुका है और इरानी अटैक को लेकर अमैरिकी अधिकारियों ने भी कहा है कि इरान की तरफ से इस हफ़ते हमला हो सकता है इसको लेकर अमैरिकी राश्रुपती भवन के प्रवक्ता जॉन किर्वी का कहना है कि हमारी चिनता साज़ा है और हम अपने इसराइली समकक्ष को बताना चाहते हैं कि ये इस हफ़ते हो सकता है आपको बता दे कि जॉन किर्भी ने साफ कह दिया है कि अमेरिकी इरानी हमले के लिए पूरी तरहा से तैयार है किर्भी के मताबिक हालिय दिनों में अमेरिका ने मिडली इस्ट में अपनी मौजूदगी को और ज्यादा बढ़ाया है और ये मौजूदगी 13 से 14 अपरेल 2024 को हुई इसराइल पर हमले से 20 ज्यादा है अमेरिका का कहना है कि हम इसराइल के ओपर दोबारा अपरेल जैसा हमला देखना नहीं चाहते हैं लेकिन अगर ये होता है तो अमेरिका इसराइल की रक्षा करेगा झाल में अ Axe कि बेज फची बड़ित 따라 हो आङ इसराइल के झाल केचल के इसराइल ऑмовी गजबाश्य को क 6 में कि व्चिसाश एलिएम इसले आप देस्सेंट को तो तो भूवाज बग्राइल evaluता जजबार मिलग फिर्फें व्रiyor से qi इस प्रिंट प्जारी कि अधर करे जासे हैं । जासे हैं तो जासे हैं। प्रफ फिर शोगुछ। प्रफ प्रफ रुप। खुछ। कि नग्टियों ऐसा क्या उति कर दोग। स्थोड़ कर दोगे दोगेव कि लूप। आ तक सुटू को दोगेश्याओ